फ्रेंड्स, आज हम याद करेंगे हिस्ट्री के कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट्स जो कि सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। इतिहास के पिता हेरोडोटस को कहते हैं, पंचमार्क सिक्कों को आहत सिक्के कहते हैं, सिक्कों के अध्ययन को न्यूमिस्मेटिक्स कहा जाता है, प्रागैतिहासिक खोज प्रारंभ करने का श्रेय डॉक्टर प्राइमरोज को है। सर्वप्रथम भारतवर्ष का नाम का उल्लेख हाथी गुफा अभिलेख में मिला। प्राचीन भारत का सुनियोजित इतिहास वी ए स्मिथ को ने तैयार किया। प्रागैतिहासिक काल में कोई भी लिखित साक्ष्य नहीं मिला। अप्रागैतिहासिक काल के लिखित साक्ष्य का उपलब्ध है, लेकिन उनको पढ़ा नहीं जा सका। ऐतिहासिक काल के पुरातात्विक एवं साहित्यिक दोनों प्रकार के स्रोत प्राप्त हैं। ब्राह्मी लिपि को सर्वप्रथम जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा अठारह में। महर्षि वेदव्यास ने प्राचीनतम ग्रंथ वेदों का संकलन किया। वायु पुराण में गुप्त वंश का उल्लेख है। जैन धर्म का प्राथमिक इतिहास कल्पसूत्र से प्राप्त हुआ। मत्स्य पुराण आंध्र सातवाहन वंश से संबंधित है। विष्णु पुराण मौर्य वंश से संबंधित है। खरोष्ठी लिपि दाएँ से बाएँ लिखी जाती है। ब्राह्मी लिपि बाएँ से दाएँ लिखी जाती है। नारद स्मृति से गुप्त वंश की जानकारी मिलती है। स्मृति ग्रंथों में सबसे प्राचीनतम एवं प्रामाणिक पुस्तक मनुस्मृति, शुंग काल का मानक इस ग्रंथ मनुस्मृति। इब्न बतूता का यात्रा वृत्तांत को रहेला नाम नाम से भी जाना जाता है। ह्वेनसांग ने नालंदा विश्वविद्यालय में बौद्ध धर्म का अध्ययन किया। बौद्ध स्तंभ लेख से शुंग काल की जानकारी मिलती है। किताब उल हिंद अल बरूनी की अरबी पुस्तक है। सती प्रथा का प्रयास लिखित प्रथम, सती प्रथा का प्रथम लिखित साक्ष्य 510 ईस्वी में भानुगुप्त के एरंड अभिलेख से प्राप्त हुआ। धन्यवाद।